हेलो वाइज, आज हम बनाने जा रहे हैं नंकीन चावा, इसको बनाने के लिए हमें प्यास टमाटल को छोटा-छोटा कट कर लेना है और आपको एक ग्लास चावल बनाना तो एक ग्लास बासमती चावल को साफ कर लेना और धो लेना है, अब हमें एक कुक कर लेना है, उसमें म मास्टर ओयल दढ़ना है और मस्टर उनको गरम होने दें फिर उस में आधा चमत जीरा डालें और फिर हमारे कटे हुए प्याज को हमें उसमें उकर में डालना है अब उन कटे हुए प्याजों को तब तक भूनते रहना है जब तक हमारा गाला है प्यास्ट लाइट ब्राउन हो जा यदि देखों मारे जिल ना नंको ना फुरूर newish को और याल गस्तों हँआ है कितना प्यारत रंग मेरे प्यार का आल गया है अब में हमारे प्यास ब्राउन Kे नरूरन में अब इसमें टमाटर जो और हमने तो डालनी है है और इसे मिक्स कर सकते हैं अब हम सित्राइब को मिक्स करेंगे अब तो में करने के लिए अब में इसमें ऐसे मसाले डालेगे मसालों में मसाले डालेंगे इजन मसालों में हम एक चमच नमक और लाल मिर्च पाउडर लाल मिर्च पाउडर धनिया पाउडर काली में काला नमक डालेंगे और फिर इसमें हम अपने चावल के अनुस आर इसमें अपने चावल अगर आप हमें एक ग्लास आप लिए तो हम इसमें दो ग्लास पानी एड करेंगे और इने मिला देने अब हम इस पानी को दीरे दीरे गरम होने देंगे और फिर इसमें हम अपने साफ की होई चावलों को कुकर में डाल देंगे कुकर में डालने के बाद हमें इनने धीरे धीरे से हीलाना है ताकि हमारे चावल एक थोड़ जमाना हो पुरे कुकर के अंदर सही तरीके से फैल जाएं अब हमने अपने चावलों को हिला दिया है और अब हम इससे उपर को बंद कर देंगे और फूल गैस पर दो सीटी मारेंगे देखो हमारे चावल बनके ट्यार हो गए हैं लीजिए हमारे नमकीन चावल बनके बहुत ही अच्छे खिले हैं और इनका रण भी बहुत अच्छा आया हुआ है और खाने में भी बहुत तेश्टी हैं आप इस तरीके से अपने नमकीन चावलों को बना कर देखें और खा कर बताएं कि हमारे चावल खाने में कितने टेश्टी और खिले-खिले बने हैं इसके लिए देखो आप हमारे चावल कितने खिले-खिले हैं धन्यवाद झाल खिले-घटी